हेलो स्टूडेंट, मैं Shivam Rajawat अपने यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप सब बेहतर होंगे। आज हम लोग बेटा एक नए चैप्टर पढ़ेंगे जिसका नाम है ALLIGATION। ALLIGATION कहते हैं और ALLIGATION एंड MIXTURE, इसे ऐसे करके कहते हैं। MIXTURE और ALLIGATION दो अलग बातें हैं। यहां हम बात कर रहे हैं ALLIGATION एंड MIXTURE की। अब MIXTURE क्या होता है, तो हम कह सकते हैं MIXTURE जो है उसे कहते हैं मिश्रण। क्या कहते हैं? मिश्रण। अब मिश्रण क्या होता है भैया, अगर बात करें, एक जरूरी बात मैं आपको बताना चाहता हूं पहले कि मंडे से, इसी मंडे से आपको रात साढ़े आठ बजे से डेली, मंडे से रात साढ़े आठ बजे से डेली लाइव क्लास में आपको पीवाईक्यू टीसीएस ने जो भी एग्जाम कराए हैं, ssc के हों, rpf के हों, रेलवे के हों, ठीक है, इन सब का एक नई सीरीज स्टार्ट करने जा रहा हूं, जो सीरीज आपकी बिल्कुल और बिल्कुल फ्री रहेगी, ठीक है, यूट्यूब पे ही रहेगी, लाइव रहेगा, लाइव सेशन रहेगा, जिसमें आपको डेली जुड़ना है। चैप्टर आप कंटेंट यहां से पढ़ते रहें या आपने ऑफलाइन जहां से पढ़ा है वहां से भी पढ़ सकते हैं। इस सीरीज के माध्यम से ये रहेगा कि आप अपनी जो भी आपने पढ़ा है उसका सही से मूल्यांकन भी कर पाएंगे, और उस मूल्यांकन के साथ साथ आपके जो अपकमिंग एग्जाम है, rpf का लगा हुआ है, ssc का लगा हुआ है या आपका एनटीपीसी का लगा हुआ है, उस एग्जाम पे जो भी आपका एग्जाम आगे लगे हैं उनकी तैयारी कैसी चल रही है, इसके साथ में कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो हमें नहीं सोल्यूशन पता है, उन्हें कैसे टैकल करना है, इन सबकी जो भी अप्रोच है वो आपको उस सीरीज से पता चलेगी। उस सीरीज को जोड़ना मत भूलिएगा, जरूर से जरूर मंडे से स्टार्ट करेंगे साढ़े आठ बजे से, अभी से मैंने टाइम अनाउंस कर दिया, ठीक है, तो तैयार रहिएगा इवनिंग में साढ़े आठ से, मॉर्निंग में नहीं इवनिंग में, है ना। MIXTURE होता है, ALLIGATION हम किसे कहते हैं? ALLIGATION कहते हैं प्रामिश्रण कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रामिश्रण। दो या दो से अधिक पदार्थों को मिलाना मिश्रण कहलाता है, और इस पूरे प्रोसेस को हम लोग ALLIGATION कहते हैं। या हम ऐसे भी कह सकते हैं ALLIGATION is nothing but a method of average, method of average, ठीक। ALLIGATION कुछ भी नहीं, एक एवरेज का मेथड है। अब बोले सर एवरेज का मेथड ऐसे कैसे? अब ALLIGATION कितना इंपॉर्टेंट है ये भी हमें बता दो। तो हमने कहा देखो ALLIGATION का जो यूज होता है कहां कहां होता है। पहला यूज इसका होता है नंबर सिस्टम में, दूसरा यूज इसका होता है प्रॉफिट एंड लॉस में, तीसरा यूज होता है स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस में, चौथा यूज होता है इसका एवरेज में, पांचवा यूज होता है टाइम एंड वर्क में, छठवां यूज होता है पाइप एंड सिस्टम में, और सातवां खुद यूज जो है वो ALLIGATION अपने आप में एक चैप्टर ही है। ALLIGATION का यूज इतने सारे चैप्टर में है तो कितना इंपॉर्टेंट है आप ये समझिए। उनमें से सबसे ज्यादा क्लास जो इंपॉर्टेंट है वो आज की क्लास, तो इसलिए इस बिल्कुल गड़बड़ मत करिएगा, पूरी क्लास आप ईमानदारी से सुकून के साथ देखिएगा, है ना। चलिए देखो, ALLIGATION पे हम चर्चा कर रहे थे, ALLIGATION हमने बता दिया क्या होता है, एवरेज का मेथड होता है। अब बात आती है ALLIGATION का यूज कब करते हैं और कहां करते हैं, कैसे करते हैं। सबसे ज्यादा जरूरी बात यह कि ALLIGATION का यूज कैसे करते हैं ये तो सब जानते हैं, कब करते हैं, कहां करते हैं। तो जब दो चीजें अलग अलग हो, ए और बी दो जैसे अलग अलग हैं, उन दोनों का मान लो MIXTURE दे रखा है ए बी, तो हम ALLIGATION का यूज करते हैं। कभी भी दो चीजें अलग अलग, दो वस्तुएं अलग अलग और उनका मिश्रण दिया है तो हमेशा और हमेशा ALLIGATION का यूज करते हैं। इनका डिफरेंस हम इधर लिखते हैं और इनका डिफरेंस हम इधर लिखते हैं। डिफरेंस लिखने के बाद हम इन्हें एलिगेट, क्लियर बात आगे समझ। जैसे एक बात इसमें और है समझाने वाली कि ए है, अगर ए का मान ए बी से अधिक है तो याद रखना हमेशा और हमेशा बी का मान ए बी से कम होगा, ये पहली बात होगी। अब दूसरी की बात इसी में समझो, ए का मान अगर ए बी से कम है, ए का मान ए बी से कम है तो बी का मान ए बी से हमेशा और हमेशा अधिक होगा, अर्थात ये वाली वैल्यू एक से बड़ी और हमेशा और हमेशा एक से छोटी होगी। एक बात होगी। अगली बात एक और होगी कि ए बी और ए बी ये हमेशा और हमेशा अपने आप में हंड्रेड परसेंट होंगे। कितने परसेंट होंगे? हमेशा और हमेशा हंड्रेड परसेंट। अगर क्वेश्चन में कभी बीस परसेंट का लाभ है, एक सौ बीस परसेंट दिया, तो उसको भी हम हंड्रेड परसेंट में कन्वर्ट करेंगे। टाइप क्वेश्चन कितने आते हैं, तो कभी ये दे देगा, ये दे देगा, ये दे देगा, अनुपात पूछेगा। इन दोनों का अंतर इधर लिखेंगे, बड़ी वैल्यू से छोटी वैल्यू को घटाएंगे। अंतर का मतलब समझना कि अंतर क्या होता है। तो अंतर होता है, अंतर पहला पॉइंट यही है कि हमेशा और हमेशा पॉजिटिव होगा। दूसरा पॉइंट ये है कि अगर दोनों साइन पॉजिटिव है, दोनों साइन पॉजिटिव या सेम साइन, दोनों सेम साइन हम ऐसे लिखते हैं, सेम साइन है, मतलब या तो दोनों प्लस के नंबर हैं या तो दोनों माइनस के नंबर हैं, तो हमेशा और हमेशा उन्हें घटाते हैं। क्या करेंगे? घटा देंगे आपस में। जैसे माइनस का पांच और माइनस का आठ का अंतर कितना होगा? तीन। माइनस का सत्रह माइनस का चौबीस का अंतर कितना होगा? सात। हमेशा घटा देंगे बस आपस में और प्लस का ही रखेंगे, कौन बड़ा है कौन छोटा मतलब नहीं। अगर दोनों साइन अपोजिट है, दोनों साइन कैसे हैं? अपोजिट है, तो जोड़ते हैं, क्या कर देंगे?
हाँ अब आवाज़ आ रही होगी ना? ठीक। दोनों साइन अगर अपोजिट है, कैसे हैं? अपोजिट, तो उन्हें जोड़ते हैं। जैसे हमने कहा माइनस का पांच और प्लस का तीन का अंतर कितना है, तो आठ, माइनस का सात प्लस का चार का अंतर कितना है, तो आप बोले सात और चार ग्यारह। ठीक है, ये बात आपको कंफर्म होगी। अब इसके बाद हम अगली बात करते हैं। चलो देखो जरा कुछ क्वेश्चन के देखते हैं कैसे करते हैं। छह रुपए बीस पैसे प्रति किलोग्राम वाले चावल, एक चावल है जिसका मूल्य छह रुपए बीस पैसे और सात रुपए बीस पैसे प्रति किलोग्राम वाले चावल, तो पहला चावल है छह रुपए बीस पैसे प्रति किलोग्राम और दूसरा चावल है सात रुपए बीस पैसे प्रति किलोग्राम वाले। चावल को किस अनुपात में मिलाया जाए, उन्हें उनका रेशियो हमसे पूछा गया है ताकि मिश्रण का मूल्य छह रुपए पचास पैसे हो जाए, तो बीच में वैल्यू लिख देंगे छह रुपए पचास पैसे। अब एक बात आप याद रखो, मैंने क्या बताया, इन दोनों का डिफरेंस इधर, ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव घटा देंगे तो जीरो से जीरो गया, बारह में से पांच गया सात आया, तो पॉइंट सेवन जीरो आया। इन दोनों का अंतर हम इधर लिखेंगे तो पॉइंट फाइव जीरो में पॉइंट टू जीरो माइनस करेंगे तो कितना आएगा, पॉइंट थ्री जीरो आएगा। पॉइंट से पॉइंट कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, तो आंसर आया कितना, सात अनुपात तीन आया। ऑप्शन नंबर सात अनुपात तीन कौन सा है, बी नंबर है। ये हमारे पहले क्वेश्चन का आंसर हो गया। बहुत ही आसान क्वेश्चन होते हैं, आसान कॉन्सेप्ट होते हैं। पहला नहीं समझ में आया, दूसरा आएगा। क्या बोला है, एक व्यापारी पंद्रह रुपए प्रति किलोग्राम, पहला चावल कितना रुपए दिया है, तो बोले पंद्रह रुपए पर केजी, और बीस रुपए प्रति किलोग्राम दूसरा चावल कितना दिया है, तो बीस रुपए पर केजी के भाव की दो प्रकार की चावलों को किस अनुपात में मिलाए कि उनका अनुपात, उनका मिश्रण का मूल्य सोलह रुपए पचास पैसे पर किलोग्राम। दो अलग अलग दिए, उन दोनों का मिश्रण दिया। फिर से आप बात समझना, ये वाली वैल्यू इससे बड़ी है तो इससे छोटी है, एक से बड़ी और एक से छोटी होती है हमेशा। इन दोनों का अंतर कितना, बीस में से सोलह रुपए पचास पैसे घटाएंगे तो तीन रुपए पचास पैसे आ जाएगा। इन दोनों का अंतर एक रुपए पचास पैसे आएगा। दोनों का अनुपात पॉइंट से पॉइंट कैंसिल, जीरो से जीरो, पांच से काटो पांच सते पैंतीस, पांच तय पंद्रह, आंसर कितना आया, सात अनुपात तीन आया। सेम आंसर सात अनुपात तीन इसका है। क्लियर हुआ? चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। लड़कियों और लड़कों की संख्या का अनुपात एक अनुपात दो दिया। इस बार संख्या का अनुपात दिया, ध्यान से समझना। यदि लड़कों का औसत वजन तीस किलोग्राम है, एक तरफ हम लड़कों को लिखते हैं, एक तरफ हम लड़कियों को लिखते हैं और बीच में हम टोटल लिखते हैं। बोला यदि लड़कों का औसत वजन तीस किलोग्राम है, लड़कों का औसत वजन कितना किलोग्राम, तीस किलोग्राम, और लड़के और लड़कियों का टोटल औसत वज़न मिला के दे रखा है, वो कितना दे रखा? पच्चीस किलोग्राम। तो पूछा है लड़कियों का औसत वज़न बताइए, क्या बताइए? लड़कियों का। अनुपात पहले से ही देखा, ध्यान से देखना, लड़कियों और लड़कों का अनुपात एक दो लिया है। लड़की एक है और लड़के कितने हैं? दो हैं। तो लड़की के सामने एक लिखेंगे और लड़के के सामने कितना लिखेंगे? दो लिखेंगे। इन दोनों का डिफरेंस इधर, इन दोनों का इधर, इनका डिफरेंस आया कितना? फाइव के जी आया। तो हम कह सकते हैं एक बराबर पांच के, तो दो बराबर कितने के हो जाएगा? तो आप कह दोगे दस के जी के आ जाएगा। एक की वैल्यू किसके बराबर आई? पांच के, तो दो की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी? दस के। इन दोनों का अंतर दस आ जाएगा। तीस पच्चीस से बड़ा है तो ये छोटा होगा, कितना छोटा होगा? दस छोटा होगा, तो आंसर कितना आएगा? पंद्रह के जी। आपको नहीं समझ में आया तो आप ऐसे समझो, इन दोनों का अंतर दस आना चाहिए, तो एक बार तीस में दस, पच्चीस में दस जोड़ो पैंतीस, अगर पैंतीस लिखेंगे तो ये संख्या दोनों से छोटी आ जाएगी, तो छोटी वाली वैल्यू लेंगे। क्लियर हुआ? चलो आंसर कितना आ गया? पंद्रह के जी आ गया, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, कंप्लीट हुआ। चलो चालीस छात्रों की एक क्लास का औसत वजन तीस किलो है और बीस छात्रों की एक क्लास का औसत वजन पंद्रह किलो है। चालीस छात्र हैं और औसत वजन, हम औसत वजन कितने किलोग्राम लिखा है तो कहोगे तीस किलोग्राम लिखा है। छात्रों की संख्या कितनी है तो आप कहोगे चालीस है। फिर क्या बोला, बीस छात्रों की, बीस छात्र और हैं, ये संख्या लिखी होती है, अनुपात चूंकि संख्याओं का ही आएगा, उनका औसत वजन कितना किलो दिया है? पंद्रह किलो दिया है। और आपसे पूछा है कि दोनों क्लासों को मिलाकर, अर्थात ये वाली वैल्यू इस बार पूछी, ध्यान से देखना ALLIGATION में ये वाली वैल्यू कैसे निकालते हैं। सबसे पहली बात तो ये इन्हें हम छोटा कर लें, आया कितना? दो अनुपात एक आया। इन दोनों का हम डिफरेंस निकालते हैं, क्या निकालते हैं? डिफरेंस। और इन दोनों का जो निकालते हैं वो निकालते हैं सम। तो मुझे बताओ डिफरेंस कितना है? तीस पंद्रह का, तो आप कहोगे पंद्रह, और सम कितना है? तीन। तीन बराबर कितने केजी आ जाएगा? पंद्रह केजी। एक बराबर कितने केजी आएगा? पांच केजी। एक की वैल्यू पांच केजी, तो यहां पे लिख देंगे पांच केजी। एक बराबर अगर पांच केजी तो दो बराबर यहां भी लिख देंगे कितने केजी? दस केजी। तो इन दोनों का अंतर दस होना चाहिए। अब मुझे ये बताओ पंद्रह में कितना जोड़ें या घटाएं कि दस आए? ये वाली वैल्यू एक से छोटी एक से बड़ी, बड़ी किससे? पंद्रह से कितनी बड़ी? दस। या ऐसे कह दो ये वाली छोटी कितनी? पांच, पांच एक बराबर पांच तो दो बराबर दस, सॉरी इससे पंद्रह से बड़ी होगी तो पंद्रह दस कितना हो जाएगा? पच्चीस हो जाएगा। ये वाली वैल्यू एक से बड़ी एक से छोटी, पंद्रह से बड़ी होगी और तीस से छोटी होगी। पंद्रह से कितना बड़ी है? दस, तो जोड़ दो पच्चीस, या तीस से कितना छोटी है? पांच, तीस में पांच घटा दो तो पच्चीस आ जाएगा। क्लियर हुआ? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
एक मिश्र धातु में 80 परसेंट तांबा है, ठीक है, कोई बात नहीं, और शेष टिन है। दूसरी मिश्र धातु में पचासी परसेंट तांबा है और 12 परसेंट टिन है, कोई बात नहीं। इन्हें धातुओं को किस अनुपात में मिलाए ताकि नए मिश्रण में 15 परसेंट टिन है। अच्छा पहले मिश्रण में तांबा कितना है? 80 और शेष टिन है। टिन कितनी होगी तो आप कहोगे टिन जो होगी वो भैया 20 परसेंट होगी। कितनी होगी? 20। क्यों? क्योंकि दुनिया की हर एक वैल्यू अपने आप में 100 परसेंट होती है। दूसरी मिश्र धातु में टिन पहले से लिख दे रखी कितनी है? 12 परसेंट है, तो दूसरी में टिन है 12 परसेंट। बोला है दोनों को किस अनुपात में मिलाएँ कि नए मिश्रण में टिन कितनी हो जाए, तो आप कहोगे 15 परसेंट हो जाए। इन दोनों का अंतर कितना आएगा? तीन आएगा। इन दोनों का अंतर कितना आएगा? पाँच आएगा। अनुपात कितना आया तो आप कहोगे तीन अनुपात पांच आया। ये हमारा आंसर। बताइए, बात समझ में आई? क्लियर हुआ पॉइंट? अगला क्वेश्चन है, एक मिश्र धातु में तांबा नब्बे परसेंट है और दस परसेंट टिन है, ठीक है, अच्छी बात है। दूसरी मिश्र धातु में तांबा तिरानवे परसेंट है, चार परसेंट टिन है। दोनों मिश्र धातुओं को किन अनुपात में मिलाएँ कि अगले में टिन नौ परसेंट हो जाए। बस टिन को टारगेट करो, यहाँ नौ परसेंट, यहाँ दस परसेंट और यहाँ कितना? चार परसेंट। तो आप एक तरफ लिख सकते हो टिन दस परसेंट, दूसरे तरफ लिख सकते हो चार परसेंट और बीच में कितना लिख दोगे? नौ परसेंट। इन दोनों का अंतर कितने का आया? पांच का आया। इन दोनों का अंतर कितने का आया? एक का आया। तो अनुपात कितना आया? पांच अनुपात एक आया। बस वो हमारा आंसर है। टिन ही तीनों जगह है तो हमने टिन को ही टारगेट किया, तांबे से हमें कोई मतलब नहीं कि कितना है कितना नहीं। अगला क्या है? अलग अलग कीमत वाले दो प्रकार के दूध दो अनुपात तीन के अनुपात में मिलाए गए। ठीक है भाई, बढ़िया बात है। दो प्रकार के दूध हैं, पहली प्रकार का यहाँ, दूसरे प्रकार के यहाँ, अनुपात दे रखा है, दो अनुपात तीन में मिलाए गए। फिर आगे पहली किस्म का दूध है दस रुपए पर लीटर, ये भी बात बढ़िया है भाई, ठीक है। और दूसरी प्रकार का दूध है पंद्रह रुपए पर लीटर। पहली प्रकार का दस, दूसरी प्रकार का पंद्रह रुपए पर लीटर। तो बोला मिश्रण का मूल्य बताओ, ये वाली मूल्य बताओ। अभी हमने थोड़ी देर पहले बताया था कि इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे करते हैं। इन दोनों का हम निकालते हैं डिफरेंस, क्या निकालते हैं? डिफरेंस। और इन दोनों का निकालते हैं हम लोग सम। जरा डिफरेंस बताओ पंद्रह और दस का कितना है, तो आप कहोगे पांच। ठीक है, डिफरेंस कितना है तो आप कहोगे पांच है, तो हमने यहां पे लिख लिया। इन दोनों का सम भी कितना है? पांच है। तो पांच बराबर कितने के हैं, तो कहोगे पांच रुपए पर लीटर के। तो एक बराबर कितने के? एक रुपए पर लीटर के हो जाएगा। तीन बराबर ये वाली वैल्यू आई तीन रुपए पर लीटर, और ये वाली वैल्यू दो बराबर आई दो रुपए पर लीटर। बताइए मुझे यहां तक किसी को कोई दिक्कत? अब ध्यान से समझना, ये वैल्यू एक से बड़ी एक से छोटी होती है, दस से बड़ी होगी तीन तो आंसर कितना आएगा? तेरह रुपए पर लीटर। और छोटी पंद्रह से कितनी होगी? दो, तो पंद्रह में दो घटाओ तेरह, दस में तीन जोड़ो तेरह, आंसर आना है तेरह। मेरा वैसे भी कुछ नहीं है, सब तेरह।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पांच किलोग्राम बढ़िया किस्म के चावल, पच्चीस किलोग्राम घटिया किस्म के चावल एक साथ मिलाए गए। बढ़िया व घटिया किस्म के एक तरफ बढ़िया लिख देते हैं, कैसा है बढ़िया, और एक तरफ कैसा है घटिया। आप ध्यान से समझिएगा, बढ़िया किलो चावल कितना मिलाया गया तो पच्चीस केजी, ये मात्रा दी है, मात्रा संख्या हमेशा अनुपात में होती है, ठीक है, और रेट हमेशा एलिगेट किए जाते हैं। पहला है पांच, बढ़िया वाले पांच किलोग्राम है, कितने हैं पांच किलोग्राम है, और घटिया वाले कितने हैं पच्चीस किलोग्राम, ये मिलाए गए। तो अनुपात तो पहले ही यहां पता चल गया एक पांच का, ये बात तो समझ आ गई होगी। बढ़िया वाले चावल का मूल्य है अट्ठारह रुपए पर ली पर केजी, और घटिया वाले का है बारह रुपए पर केजी। बहुत ही सस्ते चावल मिल रहा है, है ना, ठीक। बोला किस अनुपात में मिलाए जाए, ए, मिलाए गए एक अनुपात पांच में, मिश्रण का मूल्य पूछा है। बहुत आसान है, आप इन दोनों का अंतर ले लो, क्या ले लो डिफरेंस, अभी हमने बताया। तो इन दोनों का अट्ठारह बारह का डिफरेंस कितना अच्छा है, और इन दोनों का ले लो सम, क्या ले लो सम, तो ये डिफरेंस कितना आया छह रुपए पर केजी, यही तो आया। और यहाँ पे सम भी कितना आया छह, तो हम कह सकते हैं छह बराबर छह रुपए पर केजी। तो एक बराबर कितने का आएगा, एक रुपए पर केजी आ जाएगा। एक बराबर एक रुपए पर केजी, तो हम पांच बराबर निकालना चाहें तो कितना आएगा, पांच रुपए पर केजी आएगा। और एक बराबर निकालना चाहें तो कितना आएगा, एक रुपए पर केजी आएगा। क्लियर। अब ये वाली वैल्यू एक से बड़ी एक से छोटी, या तो बारह में एक माइनस कर दो तो ग्यारह आ जाएगा, या बारह में एक जोड़ दो तो तेरह आ जाएगा, और या तो अट्ठारह में पांच माइनस कर दो। देखो ये वाली वैल्यू बारह से तो बड़ी होगी और अट्ठारह से छोटी होगी, एक से बड़ी एक से छोटी हमेशा याद रखना। बारह में एक जोड़ो तेरह, या अट्ठारह में पांच घटाओ तब भी तेरह। क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट? चलिए आगे बढ़ते हैं। दस रुपए प्रति किलोग्राम वाले चावल, अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा ध्यान से देखना, दो क्वेश्चन और अच्छे लेवल के। आज मेरा प्रयास है कि बेसिक्स एक बार मैं कंप्लीट करा दूं, लेकिन मैंने सात आठ चैप्टर बताए, आठों चैप्टर के क्वेश्चन मैं तुम्हें कल कराऊंगा, मैं दिखाऊंगा वहां हर देखो हर एक जगह कैसे कैसे क्वेश्चन आ रहा है, प्रॉफिट लॉस में क्या आ रहा है, उसमें क्या आ रहा है, सारे टाइप के मैं क्वेश्चन बोलूंगा, सारा एक एक क्वेश्चन सबको ALLIGATION से कराऊंगा, ठीक है। आप बने रहिए, आप बढ़िया से पढ़ते रहिए। पीवाईक्यू की सीरीज भी मैं स्टार्ट करने वाला हूं मंडे से, लाइव सेशन वो रहेगा, टाइम निकाल के लाइव पे रहेंगे, आप आंसर कमेंट करते रहेंगे, मुझे भी अंदाजा लगेगा आपकी तैयारी किस लेवल की, और आपको भी अपनी तैयारी पर रखने का बखूबी टाइम मिलेगा, ठीक है। कोई सब्जेक्ट कोई टॉपिक आपको लग रहा है कि दो तीन एसटी में ऊपर नीचे रह जा रहा है, हमारा नंबर कम आ रहा है, आप हमें कमेंट करिए, मैं सबसे पहले वो टॉपिक पढ़ा दूंगा। एक तरफ से मैं पूरा कंटेंट पढ़ाऊंगा, जैसे स्मूथली डे बाय डे मैं ऑफलाइन में पढ़ाता हूं वैसे ही स्मूथली आपको यहाँ पढ़ाऊंगा, ठीक है। कोई भड़बड़ाहट नहीं, कोई ऐसा नहीं कि नहीं trick वाले जल्दी करा दो, ये क्वेश्चन कम करा दो, ये ज्यादा करा दो, कंटेंट पूरा पढ़ाएंगे, एक एक करके पूरा पढ़ाएंगे पूरा।
ठीक है, चौथा चैप्टर है, हम एक एक करके चलेंगे, स्मूथली चलेंगे, पंद्रह दिन लगेंगे, बीस दिन लगेंगे, महीने भर ज्यादा लगेगा, मैं ज्यादा दूंगा आपको, मैं पढ़ाने के तैयार हूं तो आप पढ़ने के लिए तैयार होइए। एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, मैथ से टेंशन अलग। बोला क्या है, दस रुपए प्रति किलोग्राम वाले चावल और सोलह रुपए प्रति किलोग्राम वाले चावल को पहला चावल का मूल्य दे रखा है दस रुपए पर केजी, ठीक है, अच्छी बात है। दूसरा चावल कितना दे रखा है, सोलह रुपए पर केजी, ये भी बहुत अच्छी बात है। बोला किस अनुपात में मिलाकर अट्ठारह रुपए, बस ध्यान देना है, ये अठारह नोटिस करो, दस से भी बड़ा है, सोलह से भी बड़ा है। हमने बताया ये वाली वैल्यू एक से बड़ी और एक से छोटी होगी हमेशा। अब ये बड़ा क्यों है, क्योंकि अगली लाइन पढ़िए, किलोग्राम के भाव से बेचा जाए कि लाभ बीस परसेंट हो। यहाँ पे प्रॉफिट की बात कर रहा है बीस परसेंट। दुनिया की हर एक वैल्यू होती है, सीपी जो होता है वो अपने आप में कितना परसेंट होता है, सौ परसेंट होता है। कितना होता है, सौ। या आप ऐसे ना करो, आप ऐसे भी कर सकते हो, बीस परसेंट का प्रॉफिट है, बीस परसेंट को अगर हम पार्ट में बदल दें एक बटे पांच होता है। जो नए बच्चे हैं वो परसेंटेज में सीखेंगे, यही बता देता हूं, बीस में सौ का भाग दिया तभी पांच आया, परसेंट को कभी हटाना है तो सौ का भाग कर देना। ये पांच की खरीद के लाभ ले रहा है, क्या ले रहा है, लाभ। तो पांच की खरीद के एक लाभ पे बेचा तो बेचा कितने का, छह का। हानि होती घटा के लिखते, लाभ है तो जोड़ के लिखा। ये सीपी होता है और ये क्या होता है, एसपी। यहाँ अट्ठारह में बेचा तो एसपी कितना है, अट्ठारह, छह बराबर अट्ठारह रुपए पर केजी के। तो एक बराबर अगर आपसे पूछे कितना होगा, तीन, तो पांच बराबर कितने रुपए को हो जाएगा, तो कहोगे पंद्रह रुपए पर केजी आ जाएगा। इस सीपी हमें पंद्रह पता चल गया, तो यहाँ मूल्य हमने बीच में लिख लिया पंद्रह रुपए पर केजी। लाभ वाली बात हमने हटा दी। इन दोनों का अंतर कितने का आया, आप कहोगे एक का। इन दोनों का अंतर कितने का आया, तो आप कहोगे पांच का। कोई कम कोई ज्यादा कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एक से कम और एक से ज्यादा हो। क्लियर आंसर आया, समझ आया? ना समझ में आया तो वीडियो को रिवाइंड करके दोबारा देखिए, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है ये। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, पच्चीस रुपए प्रति किलोग्राम और तीस रुपए प्रति किलोग्राम की दो वस्तुएं। पहली वस्तु है पच्चीस रुपए पर केजी की और दूसरी वस्तु है तीस रुपए पर केजी। कितनी वस्तुएं, दो। को किस अनुपात में मिलाकर इक्कीस रुपए प्रति किलोग्राम की दर से बेचा जाए, कितने, इक्कीस रुपए, ताकि पच्चीस परसेंट की हानि हो। हानि कितने की हो, पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट की हानि हो। इसे पार्ट में बदलेंगे एक बटे चार, एक बटे चार बदलेंगे तो पच्चीस परसेंट की हानि है। हानि को घटा के लिखते हैं तो चार से कितना लिखेंगे, तीन। ये क्या होगा, तो आप कहोगे ये हो जाएगा सीपी, ये क्या हो जाएगा सीपी, और ये क्या हो जाएगा एसपी। यहाँ बेच कितने का रहा है, इक्कीस का, तीन बराबर कितने के रहेगा, इक्कीस के, एक बराबर सात के, तो चार बराबर सात चौको अट्ठाईस, अट्ठाईस रुपए पर केजी, ये हमारा सीपी आ गया। तो यहाँ पे बीच में हम कितना लिख देंगे, तो आप कहोगे ट्वेंटी एट रुपीज पर केजी लिख देंगे। क्लियर इतनी बात? इन दोनों का अंतर बताओ कितने का है, तो आप कहोगे दो का। इन दोनों का अंतर बताओ तीन का। आंसर कितने का आया, दो अनुपात तीन, ये हमारा आंसर है। बोलो भाई, बात समझ में आई या नहीं है? क्लियर हुआ पॉइंट?
चलो, ये हमारे क्वेश्चन थे कुछ, आज बहुत छोटी सी ही क्लास थी, लेकिन इस क्लास के माध्यम से बस मैं ये बताना चाहता था कि ALLIGATION कैसे पढ़ा जाता, क्या पढ़ा। बाकी इसकी नेक्स्ट क्लास में मैं सारे टॉपिक का एक एक दो दो क्वेश्चन लूँगा, जितने मैंने टॉपिक बताए, चाहे टाइम एंड वर्क हो, चाहे जितने मैंने टॉपिक बताए, सबका क्वेश्चन के ALLIGATION से कैसे करते हैं वो मैं बताऊँगा। और डेली साढ़े आठ बजे क्लास होगी, आप टाइम लॉक कर लीजिए, eight thirty, eight thirty time lock कर लीजिए, और वो एट थर्टी पे ही क्लास हम डेली करेंगे, ठीक है। पीवाईक्यू स्टार्ट करेंगे वो भी चलेगा, और ये टॉपिक वाइज अलग चलेगा, दोनों सीरीज अपने अलग अलग चलेंगे, दोनों तरीके से पढ़िए। जो आपका टॉपिक कमजोर है वो यहाँ से पढ़िए, आपको आता है, आप पढ़े हुए हो, आप पीवाईक्यू से पढ़िए, वहाँ से आप देखते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको मजा आया होगा। कैसा लगा वीडियो कमेंट करिए, पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, ठीक है। मिलते हैं हम लोग अपने अगली क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, बाय बाय, टेक केयर।